इंडिया की एक ऐसी डेस्टिनेशन जहां एक साइड तो राजस्थान जैसा दिखने वाला भूरा, बंजर और रेतीला व्यू है और एक साइड है केरल की हर्याली एक साइड जील है तो दूसरी साइड हजारों फीट उचे परवतों के वीच है सुन्दर घाटिया ऐसा अद्भुत और अविस्मर निया है लदाग पर क्या है इस अद्भुत लदाग की हिस्ट्री? ऐसे कौन-कौन से राजा थे जिन्होंने यहां रूल किया और यहां बुद्धिजम कैसे आया? लदाग कैसे जमुएन कश्मीर का हिस्सा बना और चाइना का इसमें क्या इन्वाल्वमेंट है? यह सब जानेंगे हम इस वीडियो में, तो आप वीडियो के एंड तक बने रहेगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजेगा क्योंकि यह इन्वाल्वमेशन आपको और कहीं नहीं मिलेगी तो स्टार्ट करते हैं लदाग लदाग की हिस्ट्री को हम इन पाच फेजिज में समझ सकते हैं अर्ली हिस्ट्री यानि की आरंभिक इतिहास, तिब्बती राजबंश, नामग्याल राजबंश, डोंगरा नियम और ब्रिटिश रूर लदाग के बारे में दोस्तों साथवी सती से ही जानकारी उपलब्थ है इसके पहले की इंफर्मेशन लिखित रूप में कहीं नहीं है पर हम जो दूसरे राज़ों के हिस्ट्री पढ़ते हैं उसमें हमें लदाग का जिक्र मिलता है तो उससे हमें काफी सारी खास बाते पता चलती है तो देखते हैं लदाग का आरंभिक इतिहास लदाग में बसने वाले सबसे पहले समुदाए थे दार्थ समुदाए दार्थ समुदाए एक इंडो आरियन रेस है ये समुदाए उत्तरी पाकिस्तान, उत्तरी भारत और पूर्वी अफगानिस्तान में रहते थे फर्स सेंचरी एडी में यहां पर कुष्ण डाइनस्टी का राज था जो कि अफगानिस्तान से आये थे और ये एक समधार्मिय राज था मतलब यहां पर अलग-अलग धर्मों का पालन किया जाता था बुद्धिजम, जोरास्ट्रियनिजम और हिंदुईजम यहां पर फॉलो किये जाते थे लदाख में तिब्बती राजबंश कैसे आया? 8 सेंचुरी तक आते आते टिब्बतिन एंपायर काफी बड़ा हो चुका था और लदाख अब टिब्बिट के अंदर था पर यहां के लोग मूल तहद दार्थ समुताएके थे जो की आरियंस थे तिब्बत के प्रभाव में यहां पर बौन धर्म अपनाया जाने लगा जो की एक तरीके से तिब्बती मूल का बुद्धिजम है तिब्बती सामराज के पतन के शुरवात 842 में हुई और इस दौरान तिब्बती सामराज काफी अलग-अलग समुहों में तूट गया 975 से 1000 AD तक न्यामा गौन जो की तिब्बत के शाही खांदान के सद्यस थे उन्होंने लद्दाग पर राज किया अपने राज में इन्होंने लद्दाग को काफी बढ़ाया इस डाइनस्टी के पहले राजाओं के बारे में जादा इन्फर्मेशन नहीं है न्यामी गौन के परिवार ने 13 सेंचुरी तक काफी अच्छे से अपने राज की प्रगती करी और सीमाओं को बढ़ाया 13 सेंचुरी के पहले तक मद्धी एशिया में टर्किश, सुल्जुक्स और काफी अलग-अलग नुमैडिक ट्राइप्स थी क्यूंकि रोमन एम्पायर भी उसी समय छोटे-छोटे हिस्सों में बढ़ गया था 13 सेंचुरी के बाद करीबन 1219 से 1223 के बीच में मंगोल इन्वेजिन हुआ मद्धी एशिया में ऐसी तबाही के कारण लद्दाग पर भी बहुत असर पड़ा और लद्दाग दो हिस्सों में विभाजित हो गया ये जो लद्दाग विभाजित हो गया था उसे बाजगो के एक राजा ने फिर से एकतरित किया इस राजा ने अपना उपनाम नामग्याल रखा जो की आज भी कंटिन्यू है लद्दाग में अब नामग्याल राजवन्स का दोर आया राजा ताशी नामग्याल जिनका कारेकाल 1555 से 1575 तक था उन्होंने एशिया से अटैक करने वाली सेनाओं का खुब प्रतिरोत किया 1616 से 1642 के दौर में नामग्याल डाइनेस्टी के राजा थे सिंगे नामग्याल जिन्हें लायन किन का खिताब भी दिया जाता है इन्होंने बहुत सारे पुनर निर्मान के कारे किये जिसे रिस्टोरेशन वर्फ कहते हैं जो मुनेस्ट्रीज बलिस्तीन से आये मुस्लिम सेनिकों ने तोड़ दी थी उन्हें ठीक किया आजा सिंगे नामग्याल एक मजबूत समराट एक बहुत ही अच्छे राजने था और एक कुशल बिल्डर भी थे उन्होंने एतिहासिक नौ मंग्जिली ले पैलिस का उन्होंने लद्दाक में होर्स पोलो का भी प्रचार किया अब जानते हैं कैसे आया लद्दाक में डोग्रा राज आगे जाके नामग्याल डाइनस्टी के राजा मुगलों से पराजित हो गए उस समय जहांगीर और और औरंजेव ये मुगल रूलर्स थे भारत में मुगल्स करीब 19th सेंचुरी तक रहे उसके बाद मुगल्स का भी पतन शुरू हो गया और पंजाब और कश्मीर में सिख रूलर आए जम्मू के दोग्रा इलाके में राजपूत राजा राजा गुलाब सिंग थे 1834 में लद्दाक के राजा शिस्पाल नामग्याल पर डोग्रा राजा गुलाब सिंग के जनरल जोरावर सिंग ने हमला कर दिया और लद्दाक डोग्रा के कंट्रोल में चला गया 1841-42 में डोग्रा टिबिटन बौर हुआ लद्दाक पर चाइना के अधिक्रित तिबित ने हमला कर दिया इस युद्ध के बाद लद्दाक को जमो कश्मीर के डोग्रा स्टेट में मिला दिया गया नामग्याल डाइनस्टी के राजा को स्तॉक में भेज दिया गया जब हम अभी भी लद्दाक घूमने जाते हैं तो स्तॉक विलेज देख सकते हैं स्तौक लद्दाग से करीब 6-7 किलोमेटर के अंतर पर है 1845-46 में जमू और कश्मीर में हुआ सबसे पहला एंगलो सिक वार ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी और सिक एंपायर में हुए इस जंग में डोगरा, राजा, गुलाब सिंग ने ब्रिटिश का साथ दिया ब्रिटिश जीत गए और जमू और कश्मीर प्रिंसली स्टेट्स बन गया गुलाब सिंग ने ट्रीटी ओफ अमरिट्सर 1846 के तहत लद्दाग और कश्मीर वैली को ब्रिटिश सरकार से खरीद लिया गुलाब सिंग ने ब्रिटिशर्स का साथ दिया था इसलिए ब्रिटिशर्स ने खुश होकर प्रिंसली स्टेट्स ऑफ जमू और कश्मीर के राजा गुलाब सिंग को बना दिया 1947 में भारत विभाजन के बाद लदाग जमू और कश्मीर का हिस्सा रहा यहां की राजधानी रही श्री नगर आजादी के बाद भी लदाग में कई तनाव चलते रहें लदाग में स्थित कारगिल के लिए 1965, 1971, 1999 में तनाव बना रहा 1949 में चीन ने नूब्रा और सिंक्यांग के बीच की सीमा बन कर दी ये करीम हजार साल से इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच में एक ट्रेड रूट था 1962 में चीन ने अकसाई चीन पर कबजा कर लिया और पाकिस्तान के साथ संयुक्त रूप में सिंग्याल और तिबबत और कारा कुरम राजमार को जोडने वाली सडक का निर्मान किया 1950 में चीन ने तिबबत पर आक्रमन किया और दलाई लामा सहिद हजारों तिबबतियों को भारत की शरण में आना पड़ा उस समय से धीरे धीरे तिबबती रिफ्यूजी बन कर लदाक ले में आते गए आज यहाँ पर तिबबत से काफी रिफ्यूजी रह रहे हैं पार्टिशन के बाद से ही लदाक को श्री नगर से जमू और कश्मीर की स्टेट समालती थी भारत सरकार द्वारा 31st of October 2019 को एक रिफॉर्म लाया गया जिसके तहट जमू और कश्मीर और बाकी के हिस्से लदाक से अलग हो गए तो इस तरीके से लदाक अप एक अलग union territory है तो दोस्तों आप अगली बार जब लदाक जाएंगे तो वहाँ पे जब आप घूमेंगे तो ये सब history आप अपने mind में रखिएगा और जबी भी आप monasteries विजिट करेंगे वहाँ का को भी local sightseeing विजिट करेंगे तो जरूर इन सब चीजों को आप relate कर पाएंगे easily लदाक के culture में आज भी तिब्बती culture का बहुत influence है जब आप कहाँ पे जाएंगे तो आप ये चीज observe करेंगे आपको हमरा वीडियो कैसा लगा आप हमें comment section में जरूर लिखके बताईएगा आप लोगोंने लदाक के तो बहुत photos share करें होंगे क्योंकि वो बहुत ही beautiful होते हैं तो आप उसकी history के बारे में ये वीडियो भी अपने friends के साथ share करिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में